तो यार 6 जुलाई 2023 को मेटा कंपनी ने थ्रेड नाम का एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है। आप सबको पता ही होगा और बहुत सारे लोग उसको यूज़ भी कर रहे होंगे। थ्रेड क्या है? Threads एक microblogging एप्लीकेशन है, सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड और आईओएस ऐप पे अवेलेबल है। वेबसाइट इसकी नहीं अवेलेबल है यार, क्योंकि यार हम लोग बहुत बार वेबसाइट भी यूज़ करते हैं बट वेबसाइट इसकी नहीं मिल रही है, अवेलेबल नहीं है। तो इस पर हम लोग जा सकते हैं और यहाँ पे छोटे छोटे टेक्स्ट ट्वीट कर सकते हैं। ट्वीट Twitter का कॉम्पिटिटर है तो इसीलिए हम इसको ट्वीट बोल रहे हैं, बट यहाँ पे हम लोग पोस्ट शेयर करते हैं जिसको हम बोलते हैं थ्रेड। तो थ्रेड हम पोस्ट कर सकते हैं और उस पर लोग रिप्लाई कर सकते हैं, जा करके अपना शेयर कर सकते हैं जो भी उनके थॉट्स हैं, ये काम कर सकते हैं। मेन इंपॉर्टेंट है कि मार्क जकरबर्ग का कहना है कि ये Twitter का कॉम्पिटिटर है, और कहना ही नहीं, बिल्कुल ये कॉम्पिटिटर है, कॉम्पीट करने के लिए ही लॉन्च किया गया है। अब अगर लोगों की माने यार तो ये एक फास्ट ग्रोइंग एप्लीकेशन है। With in with in a day, एक दिन के अंदर 30 मिलियन लोगों ने साइन अप किया है इस एप्लीकेशन में। तो आप सोच सकते हो कि कितना जल्दी ये ग्रो कर रहा है। इवन चैट जीपीटी से भी ज़्यादा लोगों ने उतने टाइम में साइन अप किया है इस एप्लीकेशन में। अब इसका अलग रीज़न है क्योंकि यार देखो थ्रेड क्या है कि इंस्टाग्राम से डायरेक्ट लिंकअप हो जाता है, तो डायरेक्टली अगर आप साइन अप करने जाते हो तो वहां पे सिंपली आपको बस इंस्टाग्राम प्रोफाइल चूज करनी है, सारा डेटा वहां से आ जाएगा और यहाँ पे यूज हो जाएगा। तो इसीलिए लोगों की संख्या ज़्यादा है, ज़्यादा लोग डाउनलोड कर रहे हैं, जल्दी जल्दी डाउनलोड कर रहे हैं भाई, जल्दी जल्दी लोग इस पर आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो ये एक फास्टेस्ट ग्रोइंग एप्लीकेशन है, बहुत जल्दी जल्दी इस पर लोग आ रहे हैं। लेकिन लोग ये भी बता रहे हैं कि Twitter का ये डाउनफॉल भी आ सकता है, Threads ला सकता है। थ्रेड एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसकी हेल्प से Twitter का डाउनफॉल भी आ सकता है। तो यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Threads के बारे में और समझने से पहले हम लोग समझ लेते हैं थोड़ा सा Twitter के बारे में। जी हाँ गाइस, Twitter 2006 में लॉन्च किया गया था as a stand alone application, और ये भी एक microblogging एप्लीकेशन था जहां पे लोग कुछ शेयर कर सकते थे, थॉट्स शेयर कर सकते थे, कुछ लिमिटेड टेक्स्ट को लिख करके। एंड ऐसे ऐसे करके ग्रोथ होती गई। बाद में इसके एंड्रॉयड एप्लीकेशन वगैरह भी आ गया, पहले वेबसाइट वगैरह आई थी एंड बाद में इसके एंड्रॉयड एप्लीकेशन आ गए। सब चीज़ बढ़िया चल रहा था एंड काफ़ी ग्रो हो रहा था Twitter, काफ़ी लोग इसको यूज़ कर रहे थे। लेकिन सबसे ज़्यादा ट्विस्ट आया 2022 में जब एलोन मस्क ने अप्रोच किया कि भाई हम Twitter को खरीद लेंगे। एंड फाइनली लास्ट 2022 में एलोन मस्क ने Twitter को खरीद भी लिया। एंड सबसे ज़्यादा ट्विस्ट तभी आया क्योंकि जब एलोन मस्क ने Twitter को खरीदा उस समय क्या हुआ, 11% ट्रैफिक डाउन हो गया Twitter का एंड लोग इसे कम यूज़ करने लगे। क्योंकि यार देखो बहुत सारी चीज़ें अनसर्टेन हुई, बहुत सारे Twitter में चेंजेस किए गए, एलोन मस्क ने बहुत सारे चेंजेस किए। एक मैं ऐसे एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ कि वहाँ पे पहले क्या होता था, जो पॉपुलर लोग होते थे उनको ब्लू टिक दिया जाता था एज अ वेरीफाइड अकाउंट। बाद में जब एलोन मस्क ने Twitter को खरीद लिया तो लोग क्या करने लगे, ऐसा फीचर आ गया कि भाई अब लोग अपने आप को वेरीफाई करके ब्लू टिक खरीद भी सकते हैं। ऐसे ऐसे करके चेंजेस होने लगे तो लोग थोड़ा सा कम यूज़ करने लगे क्योंकि वहाँ पे अनसर्टेन चीज़ होने लगी, कुछ अनसर्टेनिटी वाली चीज़ें होने लगी क्योंकि वो चीज़ एलोन मस्क के हाथ में चली गई। बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को निकाल भी दिया गया। तो थोड़ा सा कह सकते हो कि Twitter डगमगाया 2022 में जब एलोन मस्क ने खरीद लिया।
एंड उसी समय एलॉन मस्क की वॉर चलने लगी किसके साथ भाई, मार्क ज़करबर्ग के साथ। तो यार चलते हैं और अब हम एक एक करके बात करते हैं कि एक्चुअली Twitter और instagram में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है, और हम अपना ओपिनियन भी देंगे हर एक फीचर के बाद, एक एक करके डिस्कस करेंगे और ओपिनियन भी मैं अपना प्रोवाइड करूंगा। तो चलते हैं, सबसे पहले यार बात करते हैं अकाउंट क्रिएशन, जिसे हम लोग साइन अप भी बोलते हैं। किसी भी वेबसाइट या फिर किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए हमें अपना अकाउंट पहले क्रिएट करना पड़ता है। तो जो Twitter है वो एक स्टैंड अलोन एप्लीकेशन है। स्टैंड अलोन एप्लीकेशन मतलब उसका किसी दूसरे से कोई नाता नहीं है, वो किसी पे डिपेंड नहीं है। तो हम Twitter पे जा करके और अपनी ईमेल आईडी डाल दें, ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लें, एंड वेरीफाई करने के बाद हमारा अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अपनी हम डिटेल डाल दें, अपनी प्रोफाइल फोटो डाल दें और अच्छी खूबसूरत फोटो डाल दें, देन हमारा अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड फिर हम क्या कर पाएंगे, ट्वीट्स कर पाएंगे। Twitter जब हम पोस्ट करते हैं तो Twitter के पोस्ट को ट्वीट बोलते हैं, तो हम ट्वीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि थोड़ा सा कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स है ये चीज़ कि हम गए, ईमेल आईडी डाला, ईमेल आईडी डालने के बाद ईमेल आईडी को वेरीफाई किया, अकाउंट को वेरीफाई किया, ईमेल आईडी वेरीफाई हुआ, ओटीपी डाला, देन हमारा अकाउंट बनेगा। लेकिन अब अगर threads की बात करें तो threads में ये चीज़ बहुत आसान हो जाएगी। बहुत आसान इसलिए हो जाएगी क्योंकि threads भाई मेटा का है और मेटा फेसबुक, instagram इन सब की पेरेंट कंपनी है एंड threads की भी पेरेंट कंपनी है, तो सारी चीज़ें लिंक्ड हैं। तो आप जैसे ही थ्रेड डाउनलोड करोगे, threads एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे, ऐप स्टोर से डाउनलोड करोगे, ओपन करोगे, तो अपने आप से क्या करेगा, आपको बस एग्जिस्टिंग instagram अकाउंट सेलेक्ट करना है और सारी डिटेल उठा करके ले आएगा। आपको सिर्फ बटन क्लिक करना है, ना ईमेल आईडी डालनी, ना कुछ डालना, सारी डिटेल लाएगा, आपको दिखाएगा, एक बार उसको रिव्यू कर लीजिए और आप डन करिए। जैसे डन करेंगे तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब ये एक बहुत आसान तरीका है और बहुत आसानी से आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। बट यहाँ पे एक दिक्कत ये है कि अब दिक्कत ये है कि पूरा पूरा डेटा जो आपका instagram का था वो पूरा पूरा डेटा शेयर हो गया threads के साथ। दैट मीन्स यहाँ पे डिपेंडेंसी है instagram की और threads की। अब प्रॉब्लम ये हो सकता है यार, मान लो मैं instagram नहीं यूज़ करना चाह रहा हूँ, मैं सिर्फ threads यूज़ करना चाह रहा हूँ, फिर आप ये चीज़ नहीं कर सकते विदाउट। सपोज मैं एक ऐसा इंसान हूँ भाई, मुझे instagram यूज़ ही नहीं करना, मैंने जीत पकड़ ली, यूज़ नहीं करना है, मुझे सिर्फ threads यूज़ करना है, तो हम नहीं कर सकते क्योंकि threads तभी चलेगा जब instagram पे प्रोफाइल हो। तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम वाली चीज़ है। बट आजकल भाई सब लोग की instagram प्रोफाइल है तो बहुत आसान है, गए threads पे, ओपन किया, साइन अप किया, दैट्स इट, स्टार्ट हो गया काम। तो ये डिफरेंस है अकाउंट क्रिएशन में। अब जब हम अकाउंट क्रिएशन की बात कर ही रहे हैं गाइस, तो हम अकाउंट डिलीशन की बात कर लेते हैं कि सपोज भाई आपने 10 दिन यूज़ किया, मैंने ही मान लो 10 दिन यूज़ किया, 10 दिन यूज़ करने के बाद हमें threads पसंद नहीं आया और हम चाहते हैं यार कि threads से हमारा सारा डेटा डिलीट हो जाए, हमारा अकाउंट डिलीट हो जाए, हम threads नहीं यूज़ करना चाह रहे हैं। तो ये चीज़ गाइज आप नहीं कर सकते हो threads में। Threads में आप अपना अकाउंट डीएक्टिवेट तो कर सकते हो, बट threads टोटली डिपेंड कर रहा है instagram पे, क्योंकि भाई उन्हीं लोग का है। तो अगर हम threads से अकाउंट डिलीट करेंगे तो instagram से भी डिलीट करना पड़ जाएगा। तो यहाँ से प्रॉब्लम वाली बात स्टार्ट हो जाती है कि भाई अगर आपको threads यूज़ करना है तो instagram यूज़ करना पड़ेगा, अदरवाइज आप threads नहीं यूज़ कर सकते। जबकि Twitter में ऐसा नहीं है, Twitter किसी पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है, आप जब तक मर्जी यूज़ करो, चाहो तो आप वहां से अकाउंट को डिलीट कर सको। तो ये डिफरेंस है। तो मेरे अकॉर्डिंग भाई Twitter भी ठीक है, अगर आप इंडिविजुअली यूज करना चाह रहे हो, डिपेंडेंसी किसी पे नहीं रखना चाह रहे हो भाई किसी दूसरे अकाउंट में, एंड अगर आप Threads यूज करना चाह रहे हो तो वो भी ठीक है, बट ये है कि आपको instagram यूज करना है, फेसबुक है, एंड पूरा इकोसिस्टम में डेटा शेयर रहेगा भाई, फेसबुक, instagram, Threads आपस में डेटा शेयर रहेगा रहेगा। अभी थोड़ी देर बाद हम लोग प्राइवेसी की बात करेंगे भाई, तो उसमें भी बहुत सारी दिक्कतें हैं। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो यार अब बात करते हैं कि कैरेक्टर लिमिट की। अगर आपको कोई ट्वीट करना है और अगर आप Twitter पे जाते हो, सपोज आपके दिमाग में कुछ आता है यार अजीब सा या कुछ भी थॉट आता है और आपको ट्वीट करना है, आप Twitter एप्लीकेशन ओपन करते हो और आपको वहाँ पे ट्वीट करना है और आप जाते हो कुछ लिखते हो, तो यहाँ पे क्या है कि आप सिर्फ 280 कैरेक्टर्स लिख सकते हो फ्री अकाउंट में। दैट मीन्स इनका पेड भी है, पेड वर्जन है। अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो उस केस में आपकी लिमिट बढ़ जाएगी, बट फ्री वाले में क्या है कि आपको सिर्फ 280 कैरेक्टर की लिमिट मिलेगी। दैट मीन्स आप बहुत कुछ तो नहीं लिख सकते हो कहानी, एंड थोड़ा सा लिख सकते हो फ्री में। एंड ऑब्वियसली बात मैक्सिमम लोग फ्री अकाउंट भी यूज़ कर सकते हैं, बट जैसे कोई पॉलिटिशियन वगैरह हो गया तो वो अपना वेरिफिकेशन लेकर के एंड सब्सक्रिप्शन लेकर के वो ज़्यादा कैरेक्टर्स क्या कर सकता है, डाल सकता है, ट्वीट कर सकता है। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो और भी फीचर्स आपको मिलेंगे। लेकिन अगर Threads की बात करें तो Threads में 500 कैरेक्टर लिमिट है। बिल्कुल जी हाँ, 500 कैरेक्टर्स आप फ्री में क्या कर सकते हो, वहां पे पोस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर देखें तो थ्रेड को थोड़ा सा फायदा, अगर जो भी थ्रेड यूज कर रहा है उसको थोड़ा सा फायदा मिल जाता है कैरेक्टर लिमिट के ऊपर। बट यार मुझे लगता है कि अगर आपको 300 कैरेक्टर कम पड़ रहे हैं तो हो सकता है 500 कैरेक्टर भी तो कम पड़े, ये सिर्फ मेरा ओपिनियन है। ओके, सो ये कैरेक्टर लिमिट की बात रही। अगर हम बात करें यहाँ पे एड्स की, तो अगर Twitter में देखें तो Twitter में बहुत सारे एड्स चलते हैं एंड Twitter पे आप अपना भी एड्स चला सकते हो। दैट मीन्स वहाँ पे एडवर्ट यूज़ करते हैं लोग, पैसा दे करके अपने एड्स चलाते हैं और तमाम तरीके के एड्स आपको देखने को भी मिले होंगे अगर आप Twitter यूज़ करते हो। बहुत सारे एड्स, मुझे तो बहुत सारे एड्स देखने को मिलते हैं। लेकिन थ्रेड अभी एक नया नया एप्लीकेशन है भाई, और इसको अभी मार्केट में अपना ठप्पा भी जमाना है, अपना पैर जमाना है, तो इसीलिए अभी इनका कोई एड्स नहीं इस पे चलते हैं और इनका कोई ऐड वाला प्लान है भी नहीं अभी के दौर में। बट फ्यूचर में बिल्कुल आप फेसबुक पे बहुत सारे एड्स देखते हो, instagram पे बहुत सारे एड्स देखते हो, तो Threads पे भी एड्स आ जाएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। बट फ्यूचर में, क्योंकि ये अभी नया नया है तो अभी कोई एड्स आपको देखने को में Threads में नहीं मिलते हैं। तो यार अब बात करते हैं वेरिफिकेशन की, ब्लू टिक की बात करने वाले हैं। एंड पहले Twitter की बात करते हैं तो Twitter पे पहले ये था कि भाई जो पॉपुलर लोग हैं जिनके आर्टिकल्स बहुत सारे इंटरनेट पे अवेलेबल हैं उनको ब्लू टिक दिया जाता था कि भाई ये वेरीफाइड लोग हैं। लेकिन जब से एलॉन मस्क ने Twitter को खरीदा है तब से इनकी परचेजिंग पॉलिसी है, दैट मीन्स आप जा करके ब्लू टिक परचेज भी कर सकते हो, अपने आप को वेरीफाई करो और परचेज कर लो। बट Threads में ऐसा नहीं है। Threads पे क्या है कि अगर आपके पास instagram पे ब्लू टिक है तो आप जब Threads का अकाउंट क्रिएट करोगे तो आपको ब्लू टिक ट्रांसफर हो जाएगा और वही ब्लू टिक आपको मिल जाएगा। बट इंटरेस्टिंग चीज ये है कि Threads पे भी आप पैसा दे करके अपने आप को वेरीफाई कर सकते हो, ब्लू टिक खरीद सकते हो। तो घुमा फिरा के बात एक ही पड़ जाती है कि भाई Twitter पे भी आप वेरिफिकेशन खरीद लो एंड instagram पे भी वेरिफिकेशन खरीद लो, और जो पॉपुलर लोग हैं उनको तो वेरिफिकेशन मिल ही जाएगा। ओके, सो आप खरीद सकते हो इस पे भी और उस पे भी, बट थ्रेड का कह सकते हो खुद का यहाँ पे वेरिफिकेशन खरीदने वाला कोई प्लान नहीं है, वो instagram से ही आ जाता है। ओके, सो ये रही वेरिफिकेशन की बात। बट बिल्कुल दोनों पे आप वेरीफाइड हो सकते हो, ब्लू टिक ले सकते हो, अलग-अलग अपना अपना तरीका है काम करने का। यहाँ पे एक डिफरेंस और है जो कि इंपॉर्टेंट डिफरेंस है यार। तो यार अगर बात करें कि मैसेजेस की, तो Threads में क्या है कि आप डायरेक्ट मैसेजेस नहीं कर सकते। आप किसी को डायरेक्ट मैसेज करना चाहो, सपोज किसी ने ट्वीट किया, आपने ट्वीट पे रिप्लाई किया और आप चाहते हो यार कि मैं कुछ गुफ्तगू कर लूँ, अ, डायरेक्ट मैसेज करके, तो आप डायरेक्ट मैसेज Threads पे नहीं कर सकते। बट Twitter पे आप पर्सनलाइज डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हो, फोटो वोटो भेज सकते हो एंड बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस है। बट मुझे ये समझ नहीं आता है कि जब आप Threads यूज़ कर रहे हो, इसका मतलब आप डायरेक्टली instagram यूज़ ही कर रहे हो, तो जब आपको मैसेज करना ही करना है तो instagram पे मैसेज कर सकते हो, ये ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। तो मैसेज आप डायरेक्ट Twitter में कर सकते हो, बट आप Threads में आप मैसेज डायरेक्ट नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीज और मैं बात करूंगा, एक तो प्राइवेसी की बात करूंगा एंड यहाँ पे एक सेक्शन इंपॉर्टेंट है जो मुझे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है, वो Threads में नहीं है, तो बात करते हैं। यहाँ पे ट्रेंडिंग सेक्शन अभी Threads में नहीं है, Twitter में ट्रेंडिंग सेक्शन है। दैट मीन्स अगर आप Twitter ओपन करते हो और आप जानना चाहते हो भाई क्या चल रहा है आजकल, तो आप ट्रेंडिंग सेक्शन में जा, जा सकते हो और वहां पे बहुत सारी चीज़ें ट्रेंड करती रहती हैं, तो आप देख सकते हो कि ये ट्रेंड चल रहा है, वो ट्रेंड चल रहा है। एंड ट्रेंडिंग सेक्शन एक इंपॉर्टेंट सेक्शन बन जाता है कि भाई मार्केट में चल क्या रहा है या दुनिया में क्या चल रहा है, जो चीज़ ट्रेंड चल रही है उस हिसाब से आप ये अनुमान लगा सकते हो, हाँ भाई ये चीज़ें चल रही हैं, ये चीज़ें आप भी उसमें जा करके कंट्रीब्यूट वगैरह काफ़ी चीज़ें कर सकते हो। बट Threads में ऐसा कुछ भी नहीं है यार, कोई ट्रेंडिंग सेक्शन नहीं है। वहां पे आप लेटेस्ट न्यूज़ कैसे जानोगे यार, वहां पे आप स्क्रॉल करते रहो होम फीड बस, स्क्रॉल करते रहो होम फीड बस। सो दोनों चीज़ें कह सकते हैं, इंटरफेस तो सेम ही है, बस Twitter में आप जा करके देख सकते हो भाई ट्रेंडिंग सेक्शन। ट्रेंडिंग सेक्शन की इंपॉर्टेंस भी है, बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग सेक्शन की इंपॉर्टेंस है। Threads में ऐसा नहीं है। बट यार देखो Threads में भी आ जाएगा फ्यूचर में, अभी ये सेक्शन नहीं, बट यार ये इंपॉर्टेंट चीज थी इसीलिए मैंने आपको ये पॉइंट बताया। अब यहाँ पे डेटा प्राइवेसी की बात कर लेते हैं। डेटा प्राइवेसी बहुत एक इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है यार, बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज होती है अगर आप किसी एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो या किसी वेबसाइट को यूज कर रहे हो या कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो। सपोज आप कोई ऐसी चीज यूज कर रहे हो जो कंटिन्यूसली डेटा को कलेक्ट कर रहा है, आपके पर्सनल डेटा को कलेक्ट कर रहा है, तो सामने वाला बंदा या सामने वाला सॉफ्टवेयर उस डेटा को यूज करता है अपने फायदे के लिए। जैसे फेसबुक है, फेसबुक जब आप यूज करते हो तो वो अपने डेटा को कलेक्ट करता है अपने फायदे के लिए, पर्सनलाइज एड्स वगैरह दिखाने के लिए, एंड उसी हिसाब से एड्स दिखाता है जैसे आप एक्टिविटीज होती हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें Threads की, तो गाइस Threads प्रोडक्ट है instagram का, दैट मीन्स फेसबुक का एंड दैट मीन्स मेटा का। तो मेटा पेरेंट कंपनी है, दैट मीन्स जो पॉलिसीज, जो प्राइवेसी पॉलिसीज instagram की हैं, फेसबुक की हैं, वही Threads की भी हैं। तो डेटा कलेक्शन की भी पॉलिसीज सारी वही है instagram की एंड फेसबुक की। दैट मीन्स डेटा सारा वही कलेक्ट कर रहा है एंड वो उसका अधिकार है, डेटा कलेक्ट करेगा ही करेगा, डेटा कलेक्ट करेगा। जैसे फेसबुक करता था, जैसे instagram करता था, वैसे ही थ्रेड भी डेटा कलेक्ट करेगा। एंड instagram, फेसबुक, Threads जो भी है वो पर्सनल डेटा को ज़्यादा कलेक्ट करते हैं, आपके पर्सनल डेटा को, आपकी हॉबीज़ को, इस तरह से पर्सनल डेटा को ज़्यादा कलेक्ट करते हैं जिससे कि आपको पर्सनलाइज एड को दिखा सकें, कस्टमाइज एड दिखा सकें, जिससे उनकी सेल ज़्यादा हो, कह सकते हैं जो एड्स दिख रहे हैं उनकी सेल ज़्यादा हो, तो इस हिसाब से उनका ज़्यादा फायदा हो। अभी अभी फिलहाल तो Threads पे कोई एड्स नहीं है, बट बाद में जब डेटा कलेक्ट होता रहेगा एंड बाद में ये लोग एड्स 100% लॉन्च करेंगे करेंगे। अब इनका डेटा शेयर भी आपस में, फेसबुक का इन्हीं का डेटा है, इंस्टाग्राम का इन्हीं का डेटा है, और थ्रेड से भी ये डेटा लेंगे तो डेटा जा ही रहा है फेसबुक के पास, मेटा के पास। इंपॉर्टेंट बात ये, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि फेसबुक के साथ ऐसे केसेस आ चुके हैं कि डेटा लीक हो चुका, ये हो चुका, वो हो चुका। दैट मीन्स मैं तो कहूँगा डेटा सिक्योर नहीं है फेसबुक के अंदर तो एकदम ही नहीं, क्योंकि दो तीन केसेस आ चुके हैं अभी 2016-17 के आसपास ही आपने सुना होगा, तो बहुत ऐसे केसेस आ चुके हैं। अगर गाइस Twitter की बात करें तो Twitter भी डेटा को कलेक्ट करता है, but as compare to Meta, as compare to Facebook या एज कंपेयर टू instagram, ये कम पर्सनलाइज डेटा को कलेक्ट करता है। दैट मीन्स फेसबुक या मेटा बहुत ज़्यादा पर्सनलाइज डेटा को कलेक्ट करता है as compare to Twitter. Twitter एक एग्जांपल दूं तो Twitter हो सकता है आपके, आ, आपके ईमेल एड्रेस को ले ले, ठीक है, या हो सकता है आपके लोकेशन को ले ले, बट पर्सनलाइज डेटा ये कम कलेक्ट करता है एज कंपेयर टू instagram. तो इतना ज़्यादा कह सकते हैं कि इतना ज़्यादा खतरनाक फेसबुक कितना तो नहीं है, क्योंकि फेसबुक के साथ तो पहले भी केसेस आ चुके हैं भाई इसका डेटा इतना लीक हो गया, उतना डेटा लीक हो गया। अब हो सकता है उस लीक डेटा में आपका भी डेटा हो, आपके भी मेल आईडी हो, आपका भी पासवर्ड हो। तो कह सकते हैं कि अभी जो डेटा की प्राइवेसी पॉलिसीज हैं वो मुझे पर्सनली बताऊं तो ज़्यादा Twitter की अच्छी लग रही है एंड फेसबुक का तो आप लोग को पता ही पता है, ठीक है। तो ओवरऑल बोलें तो भाई दोनों ऐप्स अच्छे हैं। अब आप जिस पे अपनी ऑडियंस ग्रो कर पाओ वही ऐप्स अच्छे हैं। बाकी मैंने कंपैरिजन कर दिया, आप अगर आपको कोई और चीज़ पता है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड इस तरह की वीडियो पाने के लिए आप आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और आप Threads ज़्यादा यूज़ कर रहे हो कि Twitter ज़्यादा यूज़ कर रहे हो ये भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।